हाय फ्रेंड्स, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं Zeenat और Zeenat in the Kitchen में एक बार फिर से आप सबका बहुत बहुत वेलकम है। तो फ्रेंड्स, आज हम बनाएंगे बंगाल का बहुत ही फेमस डेजर्ट जिसका नाम है bhapa doi। तो इसे मैं अपने स्टाइल में बना रही हूँ, ALMOND FLAVOUR देकर bhapa doi। तो खाने में ये इतना टेस्टी लगता है कि इसे आप बार-बार बनाना चाहेंगे। तो चलिए इसे कैसे बनाते हैं देख लेते हैं। तो इसके लिए मैंने 500 ग्राम दही ली है और दही खट्टी नहीं है। तो अब इस दही में से पानी अलग करेंगे। इसके लिए एक मैंने बॉल रखा है और बॉल में एक छन्नी रखी है। अब छन्नी में हम एक मसलिन क्लोथ डालते हैं, यानी कि कॉटन का मलमल का कपड़ा डालेंगे इसमें। फिर डालते हैं दही। अगर आप hung curd का यूज़ कर रहे हैं तो फिर इसमें से पानी ज़्यादा निकालने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी क्योंकि वो गाढ़ा होता है। यहाँ मैंने पैकेट वाला दही लिया है, इसलिए मैं इसमें से अच्छी तरीके से पानी निकालूंगी इसका। तो ये देखिए, इस तरह अच्छी तरह प्रेस करते हुए इसमें से पानी अलग करेंगे दही से। फ्रेंड्स, ये bhapa doi कम चीज़ों से कम समय में बहुत ही बढ़िया टेस्टी वाला बनता है। तो इसे अलग-अलग तरीके से बनाया जाता है। यहाँ मैंने बादाम का इस्तेमाल करके इसे एक बहुत ही बढ़िया फ्लेवर दिया है। तो आप इसे एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा, आपको बहुत पसंद आएगा। तो यहाँ देखिए, दही में से सारा पानी निकल चुका है। इस पानी को आप आटा गूंथते समय इस्तेमाल कर सकते हैं या फिर कढ़ी में भी डाल सकते हैं। तो इसी कपड़े में थोड़ी देर के लिए दही को रख लेते हैं, 10 से 15 मिनट के लिए, ताकि इसमें से अगर पानी है तो निकल सके। तो चलिए फ्रेंड्स, 10 से 15 मिनट हो चुके हैं। अब दही को एक बॉल में निकाल लेते हैं। तो ये देखिए, बिल्कुल इसमें से पानी अलग हो चुका है। तो आप देख सकते हैं कितना गाढ़ा दही है। अब इसमें डालेंगे कंडेंस मिल्क 1/4 कप। आप इसे घर पर भी बनाकर डाल सकते हैं या फिर मिल्क मेड या फिर मिठाई मेड जो आता है उसे भी इस्तेमाल कर सकते हैं। तो यहाँ देखिए, मैंने 1/4 कप डाला है, आप अपने टेस्ट के हिसाब से डाल लीजिए। 10 से 12 बादाम का मैंने पाउडर बनाया था, उसे डाल लेते हैं। और 2 चुटकी जितना मैंने इलायची का पाउडर डाला है इसमें। अब इन चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेते हैं।
तो ये देखिए अच्छे से मैंने मिक्स भी कर लिया है। अब हम एक टिफ़िन लेंगे, ये देखिए इस तरह। अब इस दही वाले बैटर को इस टिफ़िन में डाल लेते हैं। देखिए सारा बैटर डाल लेने के बाद एक बार अच्छे से इसे टिफ़िन में फैला लेंगे इस तरह। अच्छे से मैंने फैला लिया है। अब इसका ढक्कन लगा लेते हैं। तो यहाँ देखिए फ्रेंड्स, गैस पर मैंने एक बर्तन में पानी गर्म होने के लिए रख लिया था, डेढ़ गिलास जितना, और इसी में मैंने एक स्टैंड रखा है। अब इसके ऊपर डिब्बे को रख लेते हैं और ढक्कन लगाकर 15 मिनट के लिए इसे स्टीम होने देते हैं। तो गैस की फ्लेम मैंने लो टू मीडियम रखी है। तो ये देखिए फ्रेंड्स, 15 मिनट हो चुके हैं। अब चेक कर लेते हैं। तो देखिए ढक्कन को निकाल लेते हैं और ऐसे चाकू की मदद से इसे हल्के से ऐसे चबाएंगे और देखेंगे। ये देखिए चाकू हमारी एकदम साफ निकली है। तो इसका मतलब है कि ये जो bhapa doi है अच्छे से स्टीम हो चुका है। अब 10-15 मिनट के बाद देखिए थोड़ा सा ठंडा कर लेने के बाद ऐसे डिब्बे को थोड़ा सा हिलाएंगे और चाकू की मदद से किनारों से ऐसे थोड़ा सा कट करेंगे। तो देखा फ्रेंड्स आपने कितने आसान तरीके से ALMOND FLAVOUR वाला क्रीमी टेक्सचर के साथ bhapa doi बनकर तैयार है और इसे हम आसानी से अनमोल्ड भी कर सकते हैं। तो ये देखिए फ्रेंड्स, ज़बरदस्त टेस्टी और देखने में कितना खूबसूरत लग रहा है ये bhapa doi। तो इसे मैं बादाम से गार्निश कर रही हूँ। तो इस तरह ALMOND FLAVOUR वाला bhapa doi आप अपने किचन में ज़रूर बनाकर ट्राई कीजिए फ्रेंड्स। मैंने इसे बनाया था तो सबको बहुत ही पसंद आया है ये। अब इसे 1 या 2 घंटे के लिए फ्रिज में ज़रूर रखिएगा और ठंडा ठंडा खाने में ये बहुत ही अच्छा लगता है। तो फ्रेंड्स, वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलिएगा। तो फिर मिलते हैं ऐसी ही मज़ेदार और बढ़िया टेस्टी आसान रेसिपी के साथ अगली वीडियो में। तब तक के लिए अपना ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़। Thanks for watching.